आज हम आपको गणेश जी भगवान की कहानी सुना रहे हैं। सबसे पहले हम गणेश भगवान की पूजा करते हैं, उसी प्रकार हम हर त्योहार पर गणेश जी की कहानी सुनते हैं। एक गांव था, उस गांव में बाजार लगता था। उस बाजार में सभी लोग अपने अपने सामान बेचने जाया करते थे। तो गणेश जी भगवान ने कहा कि मैं देखता हूँ आज कौन मेरी मदद करता है। तो वह बूढ़े बाबा का भेष बनाकर एक कोने पर बैठ गए। सभी लोग उनको जाते हुए देखते जा रहे थे और वह पेट दर्द से कहरा रहे थे, लेकिन कोई भी उनकी मदद करने नहीं आ रहा था। तो एक बूढ़ी अम्मा वहाँ से जा रही थी घी बेचने के लिए। तो वह गणेश जी भगवान को देखकर उसको उन पर तरस आ गया और वह उनके पेट की मालिश करने लग गई। अब बूढ़ी अम्मा का घी बेचने से ही घर का गुजारा चलता था। तो वह अम्मा थोड़ी दुखी होने लगी। तो गणेश जी भगवान बोले कि अम्मा दुखी मत हो, ये सारे पत्थर जो है वो तू ले जा। कि नहीं नहीं, मेरी बहू मुझसे नाराज हो जाएगी। कि नहीं अम्मा, नाराज नहीं होगी तेरी बहू, तू इन पत्थरों को अपने साथ लेकर घर जा। वह बुढ़िया उन पत्थरों को घर लेकर गई। तो खोलकर उसकी बहू ने देखा कि आज अम्मा तुम क्या लेके आई हो? कि नहीं बेटा, मैं कुछ नहीं लाई। कि नहीं अम्मा दिखाओ तो सही। तो उसमें देखा तो सोने चांदी हीरे जवाहरात सभी उसके थैले में से निकले, क्योंकि गणेश जी भगवान की उस पर कृपा थी। तो वो बहू से बोली कि ये देख बहू, मैं ये लाई हूँ। तो उसने बहू ने कहा, बहू के मन में लालच आ गया। बहू बोली अब की बार मैं घी बेचने जाऊंगी, तो देखती हूँ कौन से बूढ़े बाबा हैं, मैं भी उनके मालिश कर कर आऊंगी। बहू दूसरे बार बहू जाने लगी और घी बेचने के लिए निकल गई। तब बूढ़े बाबा को देखकर उनके मालिश करने लग गई। बिना कहे वो वहां से सारे पत्थर बटोर कर थैले में ले आई। घर आकर देखा तो पत्थर के पत्थर ही रहे। तो सास ने कहा, बहू तूने लालच किया था, मैंने लालच नहीं किया था। तो गणेश जी भगवान ने जैसे मेरे बहू सास को हीरे जवाहरात दिए थे, वैसे ही भगवान आप सभी को हीरे जवाहरात और संपन्न करना। जय गणेश जी महाराज की जय।